हेलो दोस्तों, Rana Classes में आपका स्वागत है। तो बहुत सारे लोग कमेंट बॉक्स में भी पूछ रहे हैं, खासकर BSSC inter level में, कि कंप्यूटर का ज्ञान क्या है, क्या हिंदी और अंग्रेजी में भी टंकन जाननी पड़ेगी या कितनी स्पीड है, और बहुत सारे कुछ सवाल हैं। क्या बिहार दारोगा परीक्षा रद्द होगी, क्या BSSC inter level की परीक्षा रद्द होगी या फिर से रियल टाइम। तो बहुत सारे सवालों का मैं आज जवाब देने की कोशिश करूंगा। तो आप वीडियो को शुरू से अंत तक देखें, पसंद आने पर लाइक्स, नए लोग सब्सक्राइब। तो शुरू करते हैं। तो जैसा कि आप जानते हैं कि तिरसठ हज़ार से अधिक है जो कि inter level BSSC inter level का प्री का रिजल्ट निकाला जा चुका है। और अभी तक है जो कि रोल नंबर की जो प्रोसेस जानने की मैंने बता भी दिया है, कई बार बताया, और ऑफिशियल वेबसाइट पर भी आ ही गई। तो सबसे पहले जो पोस्ट है, क्योंकि इनमें लड़कों के कन्फ्यूजन या जो छात्र हैं उनके कन्फ्यूजन बिल्कुल नहीं है बनरक्षी में कि इनको फिजिकल है और ये इंटर पास है। बनरक्षी में जो क्या है कि आपको सिर्फ और सिर्फ इंटर पास है। और आंसू सहायक अवर निरीक्षक क्या है, आंसू सहायक, इसकी चौबीस सौ ग्रेड पे है। और इंटर प्रसूत्र लेखन, श्रुत लेखन का मतलब ये हो गया कि आपको जो श्रुत लेखन का मतलब हो गया आपको आंसू लिपि का जो शॉर्ट हैंड है वो लिखना है। और हिंदी एवं अंग्रेजी टंकन तथा हिंदी एवं अंग्रेजी है जो कि टंकन करना है इसमें। और इसमें जो टंकन सहायक अवर निरीक्षक में इंटर तथा हिंदी एवं अंग्रेजी टंकन इसमें है जो कि आपको करना है टंकन सहायक के लिए। उसके बाद है जो कि आपको आगे के जो पद हैं उसमें बता रहा हूँ कि बहुत सारे लोग पंचायत सचिव में क्या टाइपिंग का ज़रूरत है, तो बिल्कुल नहीं है। आप देख रहे हैं कंप्यूटर पर ये आपको जो कि प्रोसेसिंग कंप्यूटर पर है जो कि टंकन का ज्ञान है जो कि वांछित योग्यता है। ये ये आवश्यक योग्यता नहीं है क्योंकि ये वांछित योग्यता है। और ये अनि और यहाँ पर आप देख रहे हैं तकनीकी योग्यता क्या-क्या होनी चाहिए। और ये वांछित योग्यता में है कि कंप्यूटर पर टंकन अगर आप जानते हैं और एम एस ऑफिस का ज्ञान होना चाहिए तथा। तो एक चीज़ मैं खोल के बता दे रहा हूँ कि जहाँ पर आपको कंप्यूटर और टंकन का पर टंकन, कंप्यूटर पर टंकन का मतलब हो गया कि यहाँ पर ये क्लियर नहीं है कि आपको हिंदी अंग्रेजी में करें, लेकिन आप अगर अच्छे से रिजल्ट चाहते हैं तो हिंदी और अंग्रेजी दोनों टाइपिंग सीख लें, क्योंकि आपको रो कर सीखे या हंस कर सीखे, खासकर जहाँ टाइपिंग है वहाँ सीखना पड़ेगा वर्क में भी, इसलिए आप जानकारी पूरी तरह ले लें। अंग्रेजी तो आप सुधार भी सकते हैं, लेकिन हिंदी काफ़ी कठिन है। और एम एस ऑफिस का ज्ञान, तो एम एस वर्ड के बारे में जो बेसिक ज्ञान है बस उसी का जाना, कोई सर्टिफिकेट की आवश्यकता, आपको जानकारी होनी चाहिए एम एस ऑफिस की। ये चेक करेगा आपको प्रैक्टिकल करके, चाहे जो तरीके अपनाए, लेकिन आपको चेक ज़रूर करेगा। एम एस ऑफिस का पूरा है जो कि एम एस ऑफिस का ज्ञान है जो कि आपको होना चाहिए, बेसिक, बहुत ज़्यादा डीप नहीं लेकिन बेसिक होना चाहिए। फिर आप देख रहे हैं निम्न वर्गीय लिपिक में है, जिला उपभोक्ता फोरम में कह रहा है कि कंप्यूटर संचालन एवं कंप्यूटर टंकन।
तो यहाँ पर ये कंप्यूटर संचालन के लिए आपको जानना पड़ेगा और कंप्यूटर टंकन करना, और स्पीड जो है वो अभी तक इसमें क्लियर नहीं है, और स्पीड होगी भी नहीं, आपको जानकारी है जो कि होनी चाहिए कंप्यूटर टंकन की। और और इसकी जो जो भी अगर क्राइटेरिया रहेगी, जहाँ पर ज्ञान लिखा हुआ है, एक चीज़ जान लीजिए, वहाँ पर टाइपिंग की स्पीड अभी क्लियर नहीं, मतलब क्लियर वहाँ पर स्पीड बिल्कुल ही नहीं चाहिए। और जहाँ पर सिर्फ है जो कि तकनीकी योग्यता कंप्यूटर संचालन एवं कंप्यूटर टंकन है, तो टंक कंप्यूटर टंकन की कितनी स्पीड होगी ये जो है आपको मेंस के फॉर्म में क्लियर रहेगी। उसके बाद क्योंकि वहाँ पर चेक जरूर करेगी। निम्न वर्गीय सूचना लिपि, यहाँ भी कंप्यूटर संचालन का ज्ञान होना चाहिए एवं कंप्यूटर टंकन। फिर है आपको निम्न वर्गीय लिपि, कंप्यूटर संचालन एवं कंप्यूटर टंकन। तो ये जो कि आपको जहाँ कंप्यूटर टंकन है वहाँ दोनों भाषाओं में होगा। और बहुत सारे लोग पूछ रहे थे कि क्या दोनों भाषाओं में है, तो आप ज़्यादातर में देख रहे हैं कंप्यूटर टंकन का मतलब हो गया कि आपको यहाँ पर देख रहे हैं आँसू लिपिक जो है वो आपको आँसू लेखन तथा टंकन का ज्ञान होना चाहिए। आप जहाँ पर सिर्फ टंकन का ज्ञान है वहाँ पर सिर्फ ज्ञान, वहाँ स्पीड की कोई ज़रूरत नहीं। कंप्यूटर संचालन एवं कंप्यूटर टंकन, वहाँ पर आपको स्पीड की ज़रूरत है। अब जहाँ पर आँसू लेखन है तो आँसू लेखन जहाँ है वहाँ तो स्पीड की ज़रूरत है ही है, क्योंकि आँसू लेखन में अगर कहेंगे कि स्पीड ही नहीं है तो फिर तो कोई मतलब ही नहीं रहा, तो वो आप भी लिख सकते हैं। तो जहाँ पर है जो कि आपको ये रहेंगे वहाँ पर रहेंगे। अब क्राइटेरिया कितनी रहेगी, पैंतीस वर्ड प्रति मिनट रहेगी कि और स्पीड रहेगी, तो ये तो मेंस के फॉर्म में ही क्लियर हो पाएगा। और कंप्यूटर संचालन एवं टंकन, तो जहाँ जहाँ पर आपको सिर्फ और कंप्यूटर टंकन लिखा हुआ है वहाँ पर है जो कि आपको दोनों भाषाओं में आपको जाननी पड़ेगी। कंप्यूटर टंकन है जो कि आपको आनी चाहिए। तो आप देख रहे हैं वांछित योग्यता भी देख लिया कि किस तरह है जो कि आँसू टंकक का भी आप देख रहे हैं, आँसू लेखन टंकन एवं कंप्यूटर दक्षता होनी चाहिए। तो सबसे बड़ी जो पोस्ट है पंचायत सचिव की, उसमें जो कि आपको कंप्यूटर तथा सिर्फ और सिर्फ क्या है, ज्ञान होना चाहिए, इसमें स्पीड की कोई आवश्यकता नहीं है। और जो राजस्व जो सबसे उसके बाद राजस्व कर्मचारी की, इसमें बिल्कुल ही नहीं है। इसमें जो कि आपको ना टाइपिंग है ना कंप्यूटर का ज्ञान है, और सीधे सबसे बड़ी वैकेंसी भी यही है और तैंतालीस सौ तिरपन है।
मतलब ये क्लियर हो गया कि आपको जहाँ पर कंप्यूटर संचालन की जानकारी होनी चाहिए और कंप्यूटर टंकन है जो कि दोनों भाषाओं में आपकी जानकारी होगी तो आप सेफ रहेंगे। और यहाँ पर आपकी टाइपिंग की परीक्षा ली जाएगी और स्पीड की भी परीक्षा होगी। जहाँ एक ही जगह सिर्फ ज्ञान लिखा हुआ है, यहाँ पर स्पीड कितनी होगी क्योंकि और ये जो है आपको आगे के मेंस के फॉर्म में या मेंस के रिजल्ट के बाद ही है जो कि क्लियर हो पाएगी। तो ये आपने देखा कि ये विज्ञापन आपका है जो उस समय निकाला गया था, संशोधित विज्ञापन। और बहुत सारे लोग जो सीट के बारे में कह रहे थे कि ये रिजल्ट गलत दिया, नहीं नहीं, वो तेरह हज़ार जो सीटें हैं वो पहले निकल संशोधित होकर बारह हज़ार एक सौ चालीस आ गई थी, इसलिए इसमें कोई कन्फ्यूजन नहीं है। और जहाँ तक बात है कि क्या बी एस एस सी ने रिजल्ट गड़बड़ दिया है या क्या दिया है, तो आप इक्वी परसेंटाइल मेथड मैंने बताया था और गलत है कि सही है, मैं हंड्रेड परसेंट ये नहीं कर सकता कि हंड्रेड परसेंट सही हो, तो आप क्या करते हैं, आगे कार्रवाई क्या करते हैं। और इसकी जो मेंस की परीक्षा है, मैंने बताया भी था कि जून 2020 में संभव अप्रैल जो पहले आ रही थी खबरें वो गलत थी, वो अब क्या है जून 2020 में। तो इसकी तैयारी मेंस की कैसे करें, तो BSSC inter level में आपको जैसा कि सिलेबस भी आया था कि आपको 50 नंबर के आपको जीएस रहेंगे, 50 में 25 प्रश्न मैथ के, 25 प्रश्न लगभग जो कि विज्ञान के रहेंगे और 50 प्रश्न रीजनिंग के रहेंगे, तर्क शक्ति के। तो इसके लिए सेट प्रैक्टिस भी आज मैंने डाला है, उसको आप देख सकते हैं। हिंदी अंग्रेजी भाषा दोनों में BSSC inter level मेंस का और B S S C C G L three उसमें मिक्स है और छियासठवीं P P S C pre जो तैयारी करते हो तो वो इक्कीसवां सेट है और पहले के भी सेट है जो कि आप व्हाट्सएप से ले, ले सकते हैं। और टेलीग्राम लिंक पर अगर आप जुड़ जाते हैं तो आपको सारे पुराने मिल जाएंगे। और जहाँ तक थोड़ा सी प्रॉब्लम की बात है तो मेरे व्हाट्सएप को है जो कि जहाँ तक है बैन कर दिया है मैं ये व्हाट्सएप ने, इसीलिए थोड़ी आप लोगों को परेशानी हो रही है, मैं दूसरे नंबर से चला रहा हूँ। तो ये कभी-कभी मेरा दूसरी बार बैंक है, मैं थोड़ा सा कभी-कभी ज़्यादा किसी चीज़ को डालता हूँ तो ब्लॉक कर देता है। तो ये हो गए मेंस की तैयारी, आप जो कि सेट प्रैक्टिस ज़रूर करें और किस बुक से करें, क्योंकि आपको अगर BSSC inter level के मेंस की आपको बुक खोजेंगे तभी नहीं मिलेगी, लेकिन एक सप्ताह के बाद आपको मार्केट में आ जाएगी। लेकिन तब तक है जो कि आप बीएसएससी लेवल के जो सीजीएल की परीक्षाएं हुई उसके बना सकते हैं, बिहार दारोगा मेंस की बना सकते हैं, बीपीएससी की बना। तो आप कहेंगे कि आप BSSC inter level में आप बीएसएससी और ये बिहार दारोगा और ये बीपीएससी, तो आप सेट प्रैक्टिस के लिए बहुत सारे ऑप्शन आपके पास नहीं रहते, इसलिए आप जो कि बिहार दारोगा मेंस की आपको किताब सबसे ज़्यादा अभी मार्केट में मिलेगा, उसको आप ख़त्म कर दें, क्योंकि आपको जीएस है और मैथ भी, क्योंकि मेंस में है जो कि मैथ का सिलेबस भी है, तो इसको आप बना सकते हैं और फ़ायदा उठा सकते हैं।
और जो लोग सेट प्रैक्टिस बना कर रहे हैं उसका स्कोरिंग आप है जो कि ज़रूर अगर व्हाट्सएप है या टेलीग्राम पर लिखे, जिससे कि आपको एक आइडिया लगे कि कितने पचास में मान आज डाले तो कितने कुछ लोगों ने, बस एक दो लोगों ही ने लिखा, क्योंकि सारे लोग अभी क्या है दिग्भ्रमित थोड़े से हो गए हैं। जो दरोगा की तैयारी कर रहे हैं मेंस की ओर डरे हुए हैं कि क्या इतनी प्रोटेस्ट हुआ जिस तरह से दिलीप कुमार की कल पिटाई हुई, तो कुछ लोग कह रहे हैं कि नहीं ये नाटक कर रहे हैं, ये इनको बस विधानसभा इलेक्शन आने वाला है और इनको खड़ा होना है और और ये चर्चा में आएंगे ही और हर परीक्षा के बाद ये आंदोलन करेंगे ही और छात्र आंदोलन का। और बहुत सारे लोग कहते हैं कि ये खुद पास नहीं करते, दूसरों को उलझा कर रखते हैं। तो ये देखना है कि आगे आगे सरकार क्या झुकेगी और मामला है जो कि कहीं ना कहीं अब अगला जो प्लान है बताया था कि विधानसभा घेराव और बीपीएसएससी का घेराव से है। तो आप लोग जो परीक्षार्थी हो, ये घटनाएं हैं जो कि ये ऐसी नहीं है जो तैयारी कर रहे हैं वो पहली बार हो रही है, इससे पहले भी हम लोगों के समय में भी हुआ था और होता ही रहेगा। ऐसा कभी नहीं हुआ है कि हंड्रेड परसेंट भ्रष्टाचार हो या ना हो, ये कभी बंद नहीं होगी और आपको तैयारी करनी ही पड़ेगी और कभी आप तैयारी से रुक नहीं सकते और ये सोच कर तैयारी नहीं कर सकते कि कल बिहार बिहार दरोगा मेंस कैंसिल हो जाएगी, परीक्षा नहीं होगी, या BSSC inter level के जो रिजल्ट निकला है वो कैंसिल। अगर इस तरह मन में सोचेंगे कहीं न कहीं तो, क्योंकि आप खबरें पढ़ते हैं तो दिग्भ्रमित होना हो ही जाते हैं, लेकिन आपको पैसेंस जो जो तैयारी करने वाले उनको पैसेंस रखना पड़ता है। और लोग कहते हैं कि सिर्फ परीक्षा देने से और जान, तो बहुत सारे संघर्ष जो शुरुआत में, तो पहले तो होता था कि रेलवे की परीक्षाएं में काफ़ी भीड़ होती, तो पहला चरण है जो कि पहले फॉर्म निकलता था, फिर फॉर्म भराता था, फिर छात्र को जो जाने में जो संघर्ष होता था ट्रेनों में, वो संघर्ष देखना पड़ता था, आज भी देखना पड़ता है ऐसा। हालांकि अगर बिहार की परीक्षाएं तो बस थोड़े देर के लिए रहती, लेकिन इंजन से लेकर आपने बिहार सिपाही में देखा ही होगा किस तरह से बेरोजगारों की हुजूम निकली थी। तो ये परेशानियां हैं और और आपको जो पेशेंस रखता है वही रिजल्ट लाता है। जो घबरा जाता है कि नहीं कैंसिल हो गया, अब तुम लग रहा है कि एग्ज़ाम नहीं होगा, पढ़ने में मन नहीं लग रहा, तो आपको मन लगाना पड़ेगा। और रिजल्ट भी जहाँ तक बात है, अगर परसेंटेज की बात कहा जाए तो कैंसिल होने की, तो मात्र जो कि टेन परसेंट ही कैंसिल होती, दस में से नौ परीक्षाएं सरकार झुकने के मूड में नहीं। तो एक परीक्षा जो अगर कैंसिल हुई है वो है BSSC inter level. हालिया रिकॉर्ड बहुत ख़राब है अगर माना जाए तो बहुत ही ख़राब है, मतलब दस परसेंट ही या नब्बे परसेंट है जो कि परीक्षाएं आयोग जैसा चाह रहा है और सरकार जैसी चाह रही वैसे ही हो रही है और समय परीक्षा आपको ले ली जाएगी। इसलिए आप आश्वस्त रहें कि आपकी परीक्षा कैंसिल होने और कुछ जो आज दरोगा के मामले में कुछ सांसद भी कहे कि आप प्रूफ लाओ, तो प्रूफ लाओ तो उतने दिन से कहाँ थे ये। और कल जो आंदोलन हुआ बिहार दरोगा का, उसमें आज प्लेटफॉर्म वाले और रहमान सर आए, लेकिन ये जो पूर्व के आंदोलन में ये कहाँ थे। इनको जब लगी कि नहीं अगर आज सपोर्ट नहीं करेंगे तो आज तो विद्रोह हो जाएगा और छात्र जो कि कोचिंग में पढ़ने नहीं जाएंगे, और इसी डर से वो आए कि कम से कम बिहार दरोगा, क्योंकि बड़ी संख्या में परीक्षार्थी ई एस I परीक्षा देने वाले हैं, फिर वैकेंसी भी आने वाली है जून जुलाई में, आपको विज्ञापन भी निकल जाएगा बिहार दरोगा नेक्स्ट का। तो ये लोग घबरा कर है जो कि आए और एकदम अगर आप रहमान सर की बात करें तो आप समझ सकते हैं कि इतने दिन से ये कहाँ से है, एकदम पूरी तरह साइलेंट थे, पटना में रहकर भी पूरी तरह साइलेंट थे और एक शब्द भी चू नहीं कर रहे थे। और उसी तरह प्लेटफॉर्म की कोचिंग वाले, लेकिन अच्छी बात है कि कम से कम वो आए तो सही, देर सवेर आए, लेकिन आए। लेकिन ये जो अगर ये रिजल्ट के पहले प्रोटेस्ट में साथ देते तो आज रिजल्ट के बाद, क्योंकि रिजल्ट जिनका वो काफ़ी डरे हुए महसूस कर रहे हैं कि करूँ कि ना करूँ, सपोर्ट करूँ उसकी कि ना करूँ, बहुत कंफ्यूज्ड में है कि ऐसी स्थिति आ गई कि जिस तरह की, क्योंकि प्रोटेस्ट कल देखा वो घबराए हुए हैं, जिनके रिजल्ट हुए भी हैं और जिनके रिजल्ट नहीं भी हुए क्योंकि उनकी तैयारी है जो कि सारा फोकस्ड जो कि उधर ही रहता है कि क्या हुआ, कैंसिल होगा तो फिर मुझे मौका मिलेगा। तो सरकार हालाँकि बताया कि 90 परसेंट चांस है कि आपकी कैंसिल नहीं होगी, झुकने के मूड में नहीं है, लेकिन 10 परसेंट हर समय बनी रहेगी, क्योंकि जिस तरह से छात्र भी है जो कि पीछे हटने के मूड में नहीं है और जिद पर अड़े हैं कि मैं मैं जितनी भी बार हो मैं करता रहूँगा। और और ये सहना पड़ेगा क्योंकि इधर रिजल्ट तो देने का उन्होंने तुरंत दे दिया B P S S C बिहार दरोगा ने, बिहार दरोगा करे, लेकिन अब जो है मेंस क्योंकि अप्रैल में होगी और ये इनकी बस चले तो ये मार्च में ही करा ले, लेकिन इनको अप्रैल में और ये करेंगे अप्रैल में, हो सकता है छब्बीस अप्रैल को जो संभावित तिथि लग रही है वो और पहले भी करने के बवाल है जो कि शांत सारे लड़के जो कि डाइवर्ट हो जाए और ये परीक्षा में लग जाए और ये बवाल शांत हो जाए। तो देखना है आगे कि क्या छात्र अब विधानसभा घेराव, क्योंकि कल भी है जो कि विधानसभा घेराव ही करने जा रहे थे। तो, तो और ये जो आपको B S S C inter level का मैंने बताया कि आपको जहाँ पर है जो कि आपको सिर्फ और सिर्फ कंप्यूटर संचालन और कंप्यूटर टंकन है, वहाँ पर आपको दोनों भाषाओं में करनी पड़ सकती है और इसमें आप मना नहीं कर सकते, आपको हिंदी करवा दी जाएगी तो आप सीधे बाहर हो जाएंगे। तो कहीं ना कहीं ये मेंस के विज्ञापन या उसके बाद के विज्ञापन में क्लियर रहेगा। और अभी आपको स्पीड है जो कि मारनी पड़ेगी इन सबों में, तीस जो भी हिंदी के क्योंकि कम रहती है, कम से कम तीस रहेगी और इंग्लिश की पैंतीस से चालीस की स्पीड रहती है। तो आप कंप्यूटर पर प्रैक्टिस कर सकते हैं, जो लोग एकदम जिनके पास संसाधन नहीं है कि आप लैपटॉप भी नहीं है ना कंप्यूटर के डेस्कटॉप या कीबोर्ड हैं तो आप सीख सकते हैं। लेकिन अभी उतनी हड़बड़ाने की ज़रूरत है। अभी आप बिहार जो है थोड़ी बहुत अगर आपको समय मिलती है तो आप कर सकते हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा भी दिमाग लगाने का नहीं है। और बहुत सारे लोग क्या हिंदी आएगी, हिंदी के हिंदी ही रहेगी, तो हिंदी का मैं कंफर्म नहीं कर सकता, मैं ट्रेंड के आधार पर कह रहा हूँ, क्योंकि मुझे ऐसी कोई सूचना नहीं कि हिंदी रहेगी या नहीं रहेगी। नहीं रहेगी कि थोड़ी बहुत सूचना अगर अखबारों से समझें तो है, क्योंकि उसका कहीं भी हिंदी की चर्चा नहीं हो रही है। लेकिन देखना है आगे कि क्या ये मेंस के विज्ञापन जो इस महीने के अंत तक आने की उम्मीद है वो आएगी। और B S S C C G L three की वैकेंसी तो बताया है कि वो ठंडे बस्ते में चली गई, अप्रैल तक आएगी। और अगला इंटर लेवल का अगला विज्ञापन के हो सकता है कुछ चर्चाएं हो तो निकल सकती है, तो देखना है आगे क्या होता। तो इसी के साथ धन्यवाद।